नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी को Heera's CookBook में। आज मैं लेकर आए हूँ soyabean ki sabji की recipe, जो ही बनाना है बहुत ही आसान और खाने में बिल्कुल आपको ढाबे रेस्टोरेंट जैसा स्वाद आने वाला है। बहुत ही आसान सिंपल रेसिपी है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने पानी को उबाल ली थी और एक कप सोया को मैंने डाल दी है उबले हुए पानी में। तो हम यहाँ पे दो मिनट तक उबालेंगे और जैसे ही दो मिनट तक उबलेगा हम इस सोया को यहाँ से पानी से निकाल देते हैं, गर्म पानी से। फिर हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे सोया जो है थोड़ा सा ठंडा हो चुका है, तो मैं सोया से सारा निचोड़ के इसका जो एक्स्ट्रा पानी है उसको निकाल लूँगी। तो यहाँ पे मैंने जो सोया के एक्स्ट्रा पानी थे सारे सोया के निकाल दी है। तो इसको रख देते हैं साइड में। एक कढ़ाई को गरम कर लेंगे, इसमें हम डाल देंगे छोटे चम्मच से एक चम्मच तेल। फिर तेल को गरम होने के बाद यहाँ पे हम सोया को डाल देते हैं और सोया को हम यहाँ पे फ्राई कर लेंगे। तो हमें यहाँ पे सोया को चलाते हुए फ्राई कर लेना है। तो सोया जैसे ही थोड़ा सा गोल्डन गोल्डन सा दिखने लग जाए, उसके बाद मैंने यहाँ पे दो आलू को उबाल के रखी थी और आलू को उबले हुए आलू को यहाँ पे डाल देते हैं इस तरह से चॉप करके। फिर आलू को भी हम सोया के साथ फ्राई कर लेंगे। तो सोया और आलू को तीन मिनट तक फ्राई करेंगे हाई टू मीडियम फ्लेम में। उसके बाद ये फ्राई हो चुके हैं, हम इनको निकाल देते हैं। तो फिर से एक कढ़ाई को सेम कढ़ाई में हम डाल देते हैं तेल आधा चम्मच और यहाँ पे मैंने एक प्याज को इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में काट के रखी थी, तो प्याज को हम यहाँ पे डाल देते हैं और फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमें प्याज को थोड़ा सा सुनहरा दिखने तक फ्राई कर देना है। तो प्याज जैसे सुनहरा दिखने लग जाए हम प्याज को तेल से निकाल देंगे कढ़ाई से। और प्याज जो ये थोड़ा सा ठंडा हो चुका है तो प्याज को हम ट्रांसफ़र कर देते हैं एक मिक्सिंग जार में।
तो हमें यहाँ पे
बिना पानी डाले ही प्याज को पीस लेना है। उसके बाद एक कढ़ाई को फिर से गरम कर लेंगे और इसमें हम डाल देते हैं एक टेबल स्पून तेल। यहाँ पे मैंने सरसों का तेल ली है, तो आप चाहे तो कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। फिर एक चौथाई चम्मच जीरा को डाल देंगे, साबुत जीरा, एक बड़ी इलायची को डाल देंगे, फिर एक तेज़पत्ता को और लाल मिर्च को डाल देंगे। खड़े मसाले यही यूज़ करेंगे। उसके बाद खड़े मसाले को दो मिनट भुनने के बाद हम इसमें एक कटा हुआ प्याज को डाल देंगे। उसके बाद प्याज को भी हम खड़े मसालों के साथ ही भून लेंगे। जब प्याज थोड़ा सा सुनहरा दिखने लग जाए उसके बाद हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। अदरक और लहसुन को डालने के बाद हम फिर से यहाँ पे भून लेते हैं और अदरक लहसुन का कच्चा फ्लेवर निकलने तक भून लेंगे। फिर हम इसमें डाल देते हैं ये जो हमने प्याज को पीस के रखी थी वो प्याज। प्याज को डाल देंगे और दो से तीन मिनट तक भून लेंगे गैस की फ्लेम को मीडियम रखते हुए। अब मैंने यहाँ पे ली है एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैंने ली है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, छोटे चम्मच से एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, फिर आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर।
और स्वाद के हिसाब से नमक डाल देंगे। फिर इन सारी चीज़ों को हम प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे मिक्स करते हुए। तो अगर हम इस तरह से भून कर सब्ज़ी बनाते हैं तो सोया की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और मसालों से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो यहाँ पे मैंने मसालों को अच्छे से भून ली है गैस की फ्लेम को लो रखते हुए और उसके बाद हम इसमें डाल देते हैं सोया और आलू जो हमने फ्राई करके रखे थे। उसके बाद सोया और आलू को हम मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। सोया और आलू को मैंने मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर दी है। तो यहाँ पे अब हम इसको कवर कर देते हैं और कवर करके लो फ्लेम में हम इसको दो मिनट तक पकाएंगे। इस तरह से पकाने से इसकी सब्जी में चार चांद लग जाती है, खाने में बहुत ही अच्छी लगती है और घर वाले तो आपकी तारीफ़ करते रह जाएंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देते हैं पानी। पानी आप जिस तरह का आपको ग्रेवी चाहिए उसी हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे करीबन ढाई कप पानी डाले हैं और इसको पकने, इसमें उबल आना स्टार्ट हो गया है। तो एक बार मिक्स कर देती हूँ। तो इसका कलर भी बहुत ही परफेक्ट आया है। अब मैं इसको कवर कर दूंगी और कवर करके करीबन चार मिनट तक मीडियम फ्लेम में इसको पकने के लिए छोड़ दूंगी। करीबन चार मिनट हो चुके हैं तो इसको मैं चेक करती हूँ और इसका जो ग्रेवी है बिल्कुल परफेक्ट है। तो दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप वीडियो पे नहीं हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, इससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। सो, सोया की सब्जी बनके तैयार है। आप इसको रोटी, पूड़ी, चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। एक बार इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।